सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन जरूर प्रेस करें, जिससे आपको लेटेस्ट फाइनेंस वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। नमस्कार, मेरा नाम मुकुल है और Asset Yogi में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम काफी सिंपल लेकिन इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं कि लीज और रेंट में फर्क क्या है। फॉर एग्जाम्पल, क्या हमें अपने मकान जिसको हम किराए पे लेना चाहते हैं उसमें lease agreement साइन करें या rent agreement साइन करें? अगर हम अपने बिजनेस में कोई गाड़ी किराए पे लेना चाहते हैं तो उसे हम लीज पे कहेंगे या रेंट पे कहेंगे? तो इस तरीके की कई बार कंफ्यूजन हो जाती है। इसी कंफ्यूजन को हम इस वीडियो में दूर करने की कोशिश करेंगे कि लीज और रेंट में फर्क क्या है, क्या फायदे और नुकसान है, किन जगहों पे आपको लीज यूज करना चाहिए, किन जगहों पे रेंट यूज करना चाहिए। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए। चलिए, सबसे पहले तो हम लीज और रेंट में फर्क समझ लेते हैं कि मेन फर्क क्या है। देखिए, लीज हमेशा लॉन्ग टर्म के लिए यूज होती है। तो अगर आप कोई भी एसेट किराए पे लेते हैं जो 12 महीने या उससे ज्यादा के लिए किराए पे ले रहे हैं तो आप लीज टर्म यूज करेंगे। वहां पे एक lease agreement साइन होता है या फिर lease deed भी हम कह सकते हैं उसको। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे अगर आप कोई ऑफिस बिल्डिंग लेते हैं अपने बिजनेस के लिए किराए पे, तो आप एक लॉन्ग टर्म लीज साइन करते हैं, 3 साल, 5 साल, 10 साल, 15 साल की भी लीज हो सकती है। सिमिलरली जैसे एयरलाइन इंडस्ट्री है, एयरलाइन इंडस्ट्री के अंदर भी लीजेस काफी यूज होती हैं। एरोप्लेन्स को 9 साल, 10 साल, 15 साल के लिए लीज पे लिया जाता है। उसी तरह ऑफिसेज के अंदर या फिर जहां पे काफी मैन्युफैक्चरिंग का काम होता है वहां पे इक्विपमेंट्स को किराए पे लिया जाता है। कई बार कंस्ट्रक्शन कंपनीज कुछ इक्विपमेंट्स को किराए पे लेती हैं, लॉन्ग टर्म लीजेस पे लेती हैं। तो ये तो कुछ एग्जांपल्स हैं जहां पे लीज साइन होती हैं, लॉन्ग टर्म में कुछ एसेट्स को किराए पे लिया जाता है। अब दूसरी तरफ अगर हम रेंट की बात करें तो हमेशा 12 महीने से कम अगर आप कोई एसेट किराए पे लेते हैं तो उसे हम renting कहते हैं। अब अगर मैं आपको एग्जांपल दूं, जैसे आप ola या uber की अगर कोई कैब हायर करते हैं तो वो आप कुछ मिनटों के लिए, घंटों के लिए या एक दिन के लिए हायर करते हैं। या फिर Zoomcar टाइप के ऐसे कुछ ऐप्स हैं जहां पे आप एक दिन, दो दिन, चार दिन के लिए आप गाड़ी हायर कर सकते हैं। अपने ऑफिस के लिए भी अगर आप कोई एक हफ्ते, एक महीने, डेढ़ महीने के लिए अगर कोई गाड़ी हायर कर रहे हैं तो उसे आप renting कहेंगे। सिमिलरली अगर मैं कंस्ट्रक्शन बिजनेस का एग्जांपल लूं, अगर आपने कोई क्रेन हायर करी है लेट से एक दिन के लिए या फिर 15 दिन के लिए, तो उसे भी आप renting कहेंगे। या फिर अगर आप अपने घर का भी अग्रीमेंट करते हैं तो आपने यूजुअली देखा होगा वो 11 महीने तक का अग्रीमेंट होता है, वो भी rent agreement होता है। तो यूजुअली लीज हमेशा लॉन्ग टर्म के लिए साइन होती है और renting जब आप कम समय के लिए, शॉर्ट टर्म के लिए कोई चीज किराए पे लेते हैं तो उसको renting कहते हैं। लेकिन हाँ, ये जो टर्म्स हैं ये इंटरचेंजेबली भी कई बार यूज होती हैं। आपको कई बार 6 महीने की लीज सुनने के लिए भी मिल सकती है और आपको 2 साल का rent agreement सुनने के लिए भी मिल सकता है। बट अगर आप ब्रॉड लेवल पे देखें तो हमेशा लीज लॉन्ग टर्म के लिए साइन होती है, यूजुअली 12 महीने या उससे ज्यादा, और rent agreement हमेशा 12 महीने से कम के लिए साइन होता है। अब चलिए इनकी थोड़ी सी और डिटेल समझने की कोशिश करते हैं। अब क्योंकि लीज लॉन्ग टर्म के लिए साइन होती है तो यूजुअली जो लेसी होता है, यानी कि जो उस एसेट को किराए पे ले रहा है, वो उसकी मेंटेनेंस के लिए भी जिम्मेवार होता है। वहीं अगर आप रेंट पे लेते हैं, जैसे कोई आपने गाड़ी ली रेंट पे, आपने ओला या uber भी ली, अगर उसी का हम एग्जांपल ले लें, तो जो मेंटेनेंस है वो उसका ओनर कराता है। तो लीज में हम कह सकते हैं कि मेंटेनेंस की जो जिम्मेदारी है वो लेसी की है, यानी कि जो किराए पे ले रहा है उसको, और यहाँ पे renting में ओनर की जिम्मेदारी होती है मेंटेनेंस की। अब दूसरे हम इसके नेगेटिव और पॉजिटिव पॉइंट समझ लेते हैं दोनों के। अब देखिए, लीज अगर आप क्योंकि लॉन्ग टर्म के लिए साइन कर रहे हैं, दैट मींस कि आपने प्राइस उसका लॉक कर दिया है। अगर आपने कोई भी ऑफिस बिल्डिंग या, या फिर आपने कोई भी मकान किराए पे लिया, तो आपने उसका जितना भी प्राइस है, उसका किराया है, वो लॉन्ग टर्म के लिए लॉक कर दिया, तो आपके लिए एक श्योरिटी हो जाती है कि किराया एकदम से नहीं बढ़ेगा। लेकिन renting के केस में मंथ ऑन मंथ भी किराया बढ़ सकता है। मान लीजिए आप ola uber के प्राइसेस की अगर हम बात करें तो डेली बेसिस पे भी फ्लक्चुएट करते हैं। और सिमिलरली आप कोई गाड़ी लें, एक महीने के लिए लें, तो एक महीने का तो चलिए रेंट आपका आ गया, लेकिन उसके अगले महीने अगर आप लेते हैं तो हो सकता है रेंट बढ़ जाए। मकान में भी इनफैक्ट अगर एकदम से रेंट्स बढ़ते हैं तो लैंडलॉर्ड कहता है कि आप एक महीने के अंदर मेरा मकान खाली कर दीजिए या फिर एकदम से रेंट बढ़ा दीजिए। तो renting के केस में फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा होती है, लेकिन leasing के केस में हम कह सकते हैं कि एक श्योरिटी ज़्यादा होती है, सिक्योरिटी होती है लेसर और लेसी के लिए। फिर दूसरी बात का आपको एक और क्या ख्याल रखना है कि renting के अंदर अग्रीमेंट को काफ़ी जल्दी टर्मिनेट किया जा सकता है, छोटा सा नोटिस देके भी टर्मिनेट किया जा सकता है। तो अगर हम घरों के एग्रीमेंट्स की भी बात करें तो यूजुअली एक महीने का क्लॉज रखा जाता है कि आप एक महीने का नोटिस देके कोई भी लैंडलॉर्ड या टेनेंट अग्रीमेंट को ब्रेक कर सकता है। लेकिन लीज के केस में ऐसा नहीं होता है। यूजुअली अगर लीज को बीच में लेट से 10 साल की लीज है, उसको लैंडलॉर्ड या टेनेंट बीच में ब्रेक करता है तो पेनल्टीज काफी हाई रखी जाती हैं। छह महीने की रेंट की पेनल्टी हो सकती है, एक साल के रेंट की पेनल्टी हो सकती है। इसके अलावा लीज के अंदर कई बार एक क्लॉज ये भी डाला जाता है कि जो लेसी है, यानी कि जो उस एसेट को किराए पे ले रहा है, वो फ्यूचर में मालिक भी बन सकता है अगर वो पेमेंट कर देता है उस टाइम की जो भी उस एसेट की वैल्यू लगती है तो, जिसे हम hire purchase system भी कहते हैं। लेकिन renting के केस में यह पॉसिबल नहीं होता है। renting के केस में ओनर हमेशा ओनर रहता है, जो भी टेनेंट है वो एकदम से ओनर नहीं बन सकता है। इनफैक्ट इस तरीके के अग्रीमेंट में, rent agreement में भी ऐसा कोई क्लॉज नहीं लिखा जाता है। तो ये कुछ डिफरेंसेस आपको ध्यान में रखने चाहिए अगर आप कोई भी एसेट किराए पे ले रहे हैं कि आप लीज पे जाना चाहते हैं या रेंट पे लेना चाहते हैं। अगर आपकी रिक्वायरमेंट शॉर्ट टर्म की है तो आपको renting पे जाना चाहिए। हो सकता है किराया उसका थोड़ा सा ज्यादा हो अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए रेंट पे ले रहे हैं तो, लेकिन अगर आपको उस चीज का यूज ही नहीं है कुछ टाइम के बाद तो कोई फायदा नहीं है आपको उसको लॉन्ग टर्म के लिए लेने के लिए। दूसरी तरफ अगर आप कोई एसेट लॉन्ग टर्म के लिए यूज करना चाहते हैं और आप उसको खरीदना नहीं चाहते हैं तो लीज आपके लिए काफी अच्छा ऑप्शन हो सकता है, जहां पे लेसर और लेसी के लिए एक सिक्योरिटी हो जाती है कि इतने टाइम के लिए तो मेरा एसेट बुक हो गया है, और टेनेंट के लिए ये फायदा हो जाता है, या फिर हम लेसी के लिए कहें तो उसके लिए प्राइस लॉक हो जाता है। तो अगर आप कोई एसेट फ्यूचर में किराए पे लें तो इन कुछ बातों का ख्याल जरूर रखें। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो इसको लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आपके कुछ सुझाव हैं इस वीडियो से रिलेटेड या इस चैनल से रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। आप फ्यूचर वीडियोस के लिए टॉपिक्स भी सजेस्ट कर सकते हैं। और अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे से सब्सक्राइब करके अपने फोन में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, जिससे आपको लेटेस्ट फाइनेंस वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलते हैं अगले ऐसे ही एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक सीखते रहिए, कमाते रहिए और हमेशा की तरह खुश रहिए।